नमस्कार, मैं आपके साथ खुशबू सिंह। आप देख रहे हैं yug charan. चलिए नजर डालते हैं राजस्थान से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम से फ्री होने के बाद मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने वसुंधरा राजे से मुलाकात की। सीएम भजनलाल सिविल लाइन स्थित वसुंधरा राजे के निवास पर पहुंचे और दोनों के बीच करीब 20 मिनट मीटिंग हुई।
इस मुलाकात के बाद सियासी गलियारों में हलचल तेज हो गई है। बता दें कि मुख्यमंत्री बनने के करीब डेढ़ महीने बाद भजनलाल शर्मा ने पहली बार वसुंधरा राजे से मुलाकात की है। भजनलाल सरकार बनने के बाद ही वसुंधरा राजे पार्टी के कार्यक्रमों से नदारद रही हैं। वो ना तो मंत्रिमंडल के विस्तार कार्यक्रम में पहुंची और ना ही पार्टी मुख्यालय में रखे रात्रि भोज कार्यक्रम में मौजूद थी। लेकिन 25 जनवरी को पीएम नरेंद्र मोदी के जयपुर दौरे पर वसुंधरा राजे उनका स्वागत करने के लिए एयरपोर्ट पहुंची थी। इसके बाद अब भजनलाल और वसुंधरा के बीच हुई मुलाकात के बाद अटकलों का बाजार गर्म हो गया है। हालांकि अभी इस बैठक के बारे में आधिकारिक तौर पर कुछ निकलकर सामने नहीं आया है। बता दें कि आने वाले कुछ महीनों में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। वसुंधरा राजे राजस्थान से भाजपा के कद्दावर नेता हैं और दो बार सीएम रह चुकी हैं। भजनलाल के मुख्यमंत्री बनने के बाद से ही महारानी पार्टी के कार्यक्रमों में नहीं रही थी, लेकिन पार्टी किसी भी सूरत में अब वसुंधरा को नाराज नहीं करना चाहती है। ऐसे में वर्तमान में सीएम भजनलाल शर्मा शुक्रवार को वसुंधरा राजे से मिलने उनके आवास पर गए तो माना जा रहा कि भजनलाल शर्मा BJP लोकसभा चुनाव से पहले वसुंधरा राजे से रिश्ते सामान्य करने की कोशिश कर रहे हैं।
देश में इस साल होने वाले लोकसभा चुनावों के लिए BJP ने तैयारियों की कवायद शुरू कर दी है, जहां राजस्थान से लेकर कई राज्यों में पार्टी की ओर से बैठकों का दौर शुरू हो गया है।
हाल ही में BJP की केंद्रीय और प्रदेश स्तरीय लीडरशिप ने राजधानी जयपुर में लोकसभा चुनाव के संबंध में एक अहम बैठक भी की। बताया जा रहा कि BJP विधानसभा चुनाव की तर्ज पर लोकसभा में कोई नया प्रयोग कर सकती है। इस कड़ी में जानकारी मिली है कि प्रदेश में BJP सभी 25 लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करने के लिए राजस्थान में कोई बड़ा दाव चल सकती है, जहां खबरों के मुताबिक बताया जा रहा कि पार्टी मौजूदा 25 में से 14 से 15 सीटों पर अपने चेहरे बदल सकती है। इसके अलावा दो केंद्रीय मंत्रियों को भी लोकसभा चुनाव में उतारने की अटकलें चल रही हैं। बता दें कि BJP की ओर से केंद्रीय मंत्री ashwini vaishnaw और bhupendra yadav को राजस्थान से लोकसभा चुनाव लड़ाया जा सकता है। इसके अलावा पार्टी मौजूदा 25 में से 14-15 सीटों पर अपने उम्मीदवार बदल सकती है। उड़ीसा से राज्यसभा सांसद ashwini vaishnaw जोधपुर से आते हैं और राजस्थान में जरूरत पड़ने पर सक्रिय रहते हैं। वहीं bhupendra yadav राजस्थान से ही राज्यसभा सांसद हैं। उन्हें अलवर सीट से चुनावी मैदान में उतारने की अटकलों पर सियासी गलियारे गर्म हैं।
देश भर में शुक्रवार को पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस समारोह मनाया गया। तब राजस्थान के लाल ने ऐसा कमाल किया कि हर भारतवासी गौरवान्वित महसूस कर रहा है।
दरअसल डूंगरपुर जिले के पर्वतारोही rakesh bishnoi ने अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो पर 510 फीट का तिरंगा फहराकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। ऐसे में तो साफ है कि मन में अगर कोई किसी काम का दृढ़ संकल्प कर ले तो उसे पूरा करने में कोई ताकत उसे नहीं रोक सकती है। बता दें कि rakesh bishnoi ने भी कुछ ऐसा ही कमाल कर दिखाया है। अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो पर पारा 20 डिग्री सेल्सियस रहता है। ऐसे में खून जमा देने वाली ठंड के बीच rakesh bishnoi ने हिम्मत नहीं हारी और अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी पर 510 फीट का तिरंगा और रामध्वज फहराया। इसके साथ ही वर्ल्ड रिकॉर्ड में उनका नाम दर्ज हो गया है। पर्वतारोही rakesh bishnoi 19 जनवरी को सागवाड़ के गमरेश्वर महादेव मंदिर में पूजा अर्चना के बाद सनातन धर्म की आस्था व विश्वास के प्रतीक श्री राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा और आज़ादी के अमृत महोत्सव को लेकर रवाना हुए थे। बिश्नोई 22 जनवरी को अफ्रीका महाद्वीप पहुंचे और 26 जनवरी को माउंट किलिमंजारो पर तिरंगा फहराया।
राजस्थान में इस सीजन सर्दी का एक नया ट्रेंड देखने को मिला है। इस बार रात के बजाय दिन ज्यादा ठंडे रहे। इसके पीछे कारण लंबे समय तक घने कोहरे का असर है।
जयपुर, चूरू, बीकानेर, गंगानगर में इस सीजन में कोहरा ज्यादा नहीं रहा। इस कारण न्यूनतम तापमान भी कंट्रोल में रहा। पारा माइनस या शून्य से नीचे नहीं गया। इसी वजह से इस सीजन में शेखावाटी जैसे ठंडे इलाकों में लोगों को बर्फ जमी हुई नहीं दिखी। मौसम केंद्र जयपुर के निदेशक राधेश्याम शर्मा ने बताया, इस सीजन में दिसंबर की तरह जनवरी में भी ज्यादा दिन ठंडे नहीं रहे। जयपुर, चूरू, सीकर समेत तमाम उत्तरी राजस्थान के शहरों में अधिकतम तापमान सामान्य से नीचे रहा। जयपुर में इस महीने 24 में से 16 दिन कोहरा रहा, जबकि सर्दी के पूरे सीजन में जयपुर में औसतन 4 दिन कोहरे के रहे हैं। गंगानगर में भी स्थिति यही रही। गंगानगर में 27 दिसंबर से 24 जनवरी तक 25 दिन कोहरा रहा, जबकि गंगानगर में पूरे सीजन में कोहरा औसतन 18 दिन रहता है। कोहरे के कारण इस बार न्यूनतम तापमान कंट्रोल में रहा और पारा माइनस तक नहीं पहुंचा।
राजस्थान में कांग्रेस शासन में हुई शिक्षक भर्ती घोटाले में शामिल रहे राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य बाबूलाल कटारा को राज्यपाल कलराज मिश्र ने निलंबित कर दिया है।
पुलिस की एसओजी ने कटारा को पिछले साल 18 अप्रैल को गिरफ्तार किया था, तब से वो जेल में बंद है। इससे पहले ईडी ने कटारा की संपत्ति जब्त की थी। कटारा के साथ ही उनके भांजे विजय और वाहन चालक गोपाल सिंह को भी गिरफ्तार किया गया था। 24 दिसंबर 2022 को होने वाली शिक्षक भर्ती परीक्षा में कटारा पर पर्चे तैयार करने की जिम्मेदारी थी।
इस काम में उन्हें विशेषज्ञों से सलाह लेनी थी। पर्चे तैयार होने के बाद कटारा ने परीक्षा से एक महीने पहले ही अपने भांजे के माध्यम से पेपर लीक करवा दिया। पर्चा लीक करने के बदले कटारा ने परीक्षार्थियों व चक संचालकों से पैसे लिए थे। इस मामले में अब तक पैंसठ आरोपी गिरफ्तार किए जा चुके हैं। मुख्य आरोपी सुरेश ढाका अभी भी फरार है।
राजस्थान से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ yug charan पर। तब तक के लिए नमस्कार।